Hello and very good morning, आप सभी का स्वागत है हमारे लर्निंग प्लेटफॉर्म Kunal's Inspiring पर। रोज की तरह हम आज भी CURRENT AFFAIRS के कुछ नए विषयों के साथ इस क्लास में आए हैं और उन पर चर्चा करने वाले हैं। साथ ही आज की क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको यह बता दूं कि हमारे आज के शाम वाले पॉलिटी सेशन को देखना मत भूलिएगा। आज जो राजव्यवस्था का सेशन होने वाला है वो एक खास विषय पर होने वाला है। इसके अंदर हम भारत की राजव्यवस्था की चर्चा करने वाले हैं, तो यह क्लास जरूर देखिएगा। वहीं साथ ही हम हमारे आज के CURRENT AFFAIRS के विषयों को जान लेते हैं। तो हमारे आज के CURRENT AFFAIRS के विषय हैं AUDFs01, Rohtang सुरंग, 19वां darbari seth memorial व्याख्यान। तो आज के यह हमारे तीन विषय होने वाले हैं। तो चलिए हमारे सबसे पहले विषय को हम ले लेते हैं और उसके बारे में जानना शुरू करते हैं। तो हमारा पहला विषय है AUDFs01। दरअसल ये है क्या? यह एक Galaxy है। तो हाल ही में भारतीय खगोलविदों द्वारा इस Galaxy की खोज की गई है और साथ ही यह भी बताया गया है कि यह जो Galaxy है यह पृथ्वी से 930 करोड़ प्रकाश वर्ष दूर है। यानी कि खगोलविदों ने यह बताया है कि यह जो Galaxy है वह अब तक की पृथ्वी से सबसे दूर की Galaxy है। Galaxy क्या होता है? दरअसल बहुत सारे जो तारों का झुंड होता है, जब तारे एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं तो उसे Galaxy कहा जाता है, और जब कई सारी गैलेक्सियां बनती हैं तो उसे, कई सारी गैलेक्सियां जुड़ती हैं तो उसे ब्रह्मांड कहा जाता है। तो यह एक Galaxy की खोज हुई है जो हमारे खगोलविदों के द्वारा की गई है। दरअसल यह जो खबर है यह पृथ्वी के संदर्भ में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है यह भारत के संदर्भ में है, क्योंकि भारत के खगोलविदों के द्वारा इसकी खोज की गई है और साथ ही साथ भारत का जो महत्व है अब इसके बाद बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो इसीलिए इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो साथ ही साथ ये खोज अब भारत में की तो की किसने? तो यह एक टीम ने की है। यह टीम KANAKSHAH के नेतृत्व में काम कर रही थी। साथ ही साथ यह जो टीम थी यह टीम IUCAA की टीम थी, यानी कि inter university centre for astronomy and astrophysics की यह टीम थी जो बहुत दिनों से यह काम कर रही थी और अंततः इसको इस तरह से सफलता प्राप्त हुई है। तो अब यह खोज की किसने, ये किस तरह से की गई? तो दरअसल यह जो खोज की गई है यह खोज ASTROSAT के द्वारा की गई है। अब यह ASTROSAT क्या है यह भी यहाँ जानने वाली बात है। जो ASTROSAT है यह ASTROSAT एक मल्टी वेवलेंथ स्पेस ऑब्जर्वेटरी है और साथ ही साथ यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि यह इंडिया की पहली ऐसी ऑब्जर्वेटरी है जो इस तरह का काम कर सकती है। तो जो ASTROSAT है वो India first multi wavelength space observatory है। साथ ही साथ इसका जो मुख्य काम है वो मुख्य काम यह है कि स्पेस के अंदर जो वेव्स घूम रही होती हैं उन सभी वेव्स का ये निरीक्षण करती है, उनको ट्रेस करती है, उसके बाद जांच करती है कि वो वेव्स कहाँ से आ रही है। तो इसकी एक सबसे ज़्यादा खास बात है, इसकी खास बात यह है कि इस ऑब्जर्वेटरी के अंदर पांच खास तरह की एक्सरे और अल्ट्रावायलेट टेलीस्कोप एक साथ काम करते हैं जो अल्ट्रावायलेट और एक्सरे रेस को ट्रेस करते हैं। तो इसकी इसी खास फीचर की वजह से ही यह संभव हो सका है कि जो हमने Galaxy खोज पाए हैं। तो अब तक हमने इसके बारे में समझ लिया है काफ़ी काफ़ी। तो इससे जुड़े हुए विभिन्न पहलुओं को भी हम समझ लेते हैं। यह बहुत ही खास न्यूज़ है। यह जो न्यूज़ थी, हाल ही में इस न्यूज़ को ब्रिटेन की अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका ने भी प्रकाशित किया है। तो ब्रिटेन की जो अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका पत्रिका है उसका नाम है nature astronomy. तो nature astronomy में इसका एक आर्टिकल दिया गया है। साथ ही साथ यह भी जो न्यूज़ है भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्व रखती है। वहीं जो अगली बात है वह अगली बात यह है कि कि बहुत सारे लोगों का यह भी कहना है कि ऐसा क्यों है कि यह जो खोज हुई है यह विश्व में कहीं और क्यों नहीं हुई, भारत में ही क्यों हुई? क्योंकि जो भारत है, भारत से बहुत ज़्यादा विकसित देश हैं, बहुत सारा और ज़्यादा अच्छे अच्छे देश हैं, उनके पास अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजीज हैं, तो वो भी खोज कर सकते थे। तो उन्होंने यह खोज क्यों नहीं की, यह खोज केवल भारत में ही क्यों हुई? तो इसके बारे में भी खगोलविदों ने बताया है कि जो यूनाइटेड स्टेट्स का जो टेलीस्कोप है, hubble space telescope सबसे अच्छा टेलीस्कोप माना जाता है। तो जो हमारा ये ASTROSAT है यह उससे भी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसके अंदर जो बैकग्राउंड की जो नॉइस है वो एक से भी कम है। ये एक है, एक मापक है। तो यह बताया गया है कि इसकी तुलना में ASTROSAT के अंदर जो बैकग्राउंड नॉइज आती है वो एक से भी कम आती है, तो इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा इसको इजीली खोजा जा सका है और यह बहुत अच्छे से काम किया गया है ASTROSAT के द्वारा। तो यह सारी बात थी AUDFs01 की Galaxy खोजी गई है, IUCAA यानी कि Indian University Centre for Astronomy and Astrophysics के द्वारा खोजी गई है, ASTROSAT के द्वारा खोजी गई है। ASTROSAT क्या है? एक मल्टी वेवलेंथ स्पेस ऑब्जर्वेटरी है और यह इंडिया की पहली ऐसी ऑब्जर्वेटरी है। साथ ही साथ यह दोनों बातें ब्रिटेन की पत्रिका में प्रकाशित होना और यूएस का hubble space telescope भी इस संदर्भ में महत्व रखता है। वहीं चलिए अब हम हमारे आज के दूसरे टॉपिक की बात कर लेते हैं। हमारा दूसरा टॉपिक है रोहतांग सुरंग। तो यह रोहतांग सुरंग क्या है, क्यों है, किस लिए है, इसको समझते हैं। तो अब जो रोहतांग सुरंग है उसका काम पूरा होने वाला है। यह सुरंग बन रही है रोहतांग दर्रे के बिल्कुल नीचे, पीर पंजाल श्रेणी को काट करके इस दर, इस दर, इस सुरंग को तैयार किया जा रहा है। अब ये पीर पंजाल श्रेणी कहाँ पर है? तो यह पीर पंजाल श्रेणी उत्तर पश्चिम या उत्तर कश्मीर हिमालय की श्रेणी में आती है। तो वहां पर यह काम चल रहा है। अब यह काम लगभग पूरा होने वाला है। साथ ही साथ यह भी बताया जा रहा है कि आने वाले समय में यानी कि सितंबर के लास्ट तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस सुरंग का उद्घाटन कर देंगे। तो यह जो सुरंग बनी है यह सामरिक दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आने वाले समय में यह जो सुरंग है वह जम्मू मनाली को आपस में जोड़ने वाली है। जम्मू, लेह और मनाली इसके द्वारा जोड़ दिए जाएंगे। साथ ही साथ सेना की जो पहुंच है वो लद्दाख तक बहुत ही ज़्यादा आसानी से हो सकेगी। साथ ही साथ इसका जो दूसरा महत्व है वो यह है कि यह हिमाचल के लाहौल स्पीति वाले क्षेत्र को पूरे भारत से जोड़ देगा। तो अब तक जो बहुत सारी परेशानियां हो जा होती थी इस दर्रे को पार करने में, इस क्षेत्र के उस पार जाने में, लद्दाख तक जाने में, तो वह सभी समस्याएं अब खत्म होने वाली है इस सुरंग के माध्यम से।
तो इस सुरंग की थोड़ी सी पृष्ठभूमि जान लेते हैं कि ये कैसे कैसे आई। तो सबसे पहले सन 1990 में इस सुरंग के लिए अध्ययन शुरू किया गया, पीर पंजल श्रेणी की जांच शुरू की गई। उस जब जांच की गई तो यह पाया गया कि हाँ, सुरंग बनाई जा सकती है और काफ़ी अच्छे से बनाई जा सकती है। तो उसके बाद सन 2003 में इस जो कार्यक्रम था, ये सुरंग बनाने का प्रोग्राम था, इसको अंतिम रूप से टेक्निकल मंजूरी दे दी गई। तकनीकी मंजूरी इसको सन 2003 में मिल गई थी। वहीं सन सन 2005 में कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने भी इसको अपनी मंजूरी दे दी थी। तो अब तक क्या हुआ, सबसे पहले इसका ऊपर अध्ययन किया गया, उसके बाद इस पर तकनीकी मंजूरी हुई, सन 2005 में अंतिम रूप से इसको कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने भी अपनी मंजूरी दे दी थी। और इसके बाद सन 2010 में इस सुरंग का जो शिलान्यास था वो सोनिया गांधी के द्वारा किया गया था। तो यह सभी काम हो गए थे। अब इसके बाद क्या हुआ कि काम तो शुरू हो गया था इसके बनने का, लेकिन अनुमान यह लगाया गया था कि यह जो सुरंग है यह सन 2015 तक बनकर तैयार हो जाएगी। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि भारत देश है तो कोई भी काम समय पे होने की संभावना बहुत ही कम होती है। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी वही चीज़ें सिद्ध हो गई, क्योंकि वह जो सुरंग 2015 तक बननी थी वो सुरंग अब जा करके पूरी हुई है, यानी कि पाँच साल देरी से सन 2020 में वो अब पूरी हुई है। लेकिन बीच में यह व्यक्त किया जा रहा था कि जो ये सुरंग है वह सुरंग मई 2020 तक बन जाएगी, लेकिन लॉकडाउन वगैरह की वजह से कहीं ना कहीं यहाँ भी इसमें अंदर देरी हो गई। तो इसकी और कुछ विशेष बात यह है कि यह जो सुरंग बनने वाली है, यह सुरंग लगभग लगभग 8.8 किलोमीटर लंबी है। लेकिन जब इस पर काम शुरू हो जाएगा, इस पर संचालन शुरू हो जाएगा, चालू हो जाएगी, तो उसके बाद जब जीपीएस ट्रेसिंग होगी तो जीपीएस ट्रेसिंग के अंदर यह सुरंग 9 किलोमीटर लंबी आएगी। वहीं साथ ही साथ इस सुरंग को समुद्र तल से लगभग लगभग साढ़े तेरह हजार फीट की ऊंचाई पर बनाया गया है। तो यह भी भारत का एक महत्वपूर्ण पहलू है, काफी ऊंची बनाई जा रही है यह सुरंग। तो इसका यह सब महत्व था। साथ ही साथ यह जो सुरंग बनाई है रोहतांग सुरंग, ये पूरी तरह से तकनीक से सुसज्जित है, यानी कि इसके अंदर थोड़ा कुछ कुछ दूरी पे बहुत सारे सीसीटीवी कैमराज लगाए गए हैं, फायर हाइड्रेंट्स लगाए गए हैं, साथ ही साथ इमरजेंसी एग्जिट की इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा विशेष सुविधा की गई है। तो आने वाले समय में जो भी चीज़ें यहाँ से ट्रैवल करेंगे उनको बहुत ज़्यादा सुविधा होगी, साथ ही टाइम बचेगा। प्लस सभी सभी सारी की सारी फैसिलिटीज़ इस सुरंग पे ही प्रोवाइड की जा रही है, ताकि और साथ ही साथ सुरक्षा का विशेष ध्यान भी दिया गया है इसको बनाते समय। तो यह महत्वपूर्ण बात थी रोहतांग सुरंग के बारे में। अगले टॉपिक पे आ जाते हैं। हमारा अगला टॉपिक है उन्नीसवां darbari seth memorial व्याख्यान। व्याख्यान क्या होता है, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। दरअसल व्याख्यान का मतलब लेक्चर होता है। तो एक लेक्चर का ये कार्यक्रम था, उन्नीसवां लेक्चर कार्यक्रम था darbari seth मेमोरियल पर। तो यह आयोजित किसने करा, तो यह इसका आयोजन था, इसका आयोजन teri के द्वारा किया गया था। अब teri क्या है ये भी सोचने वाली बात है। तो teri क्या है, the energy and resource institute है, यह नई दिल्ली में स्थापित है।
तो इसके द्वारा इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। यहाँ लेक्चर दिए जाते हैं, तो इस साल यहाँ पे दो महत्वपूर्ण लेक्चर हुए हैं। यहाँ का एक जो प्रमुख लेक्चर था वो SJAISHANKAR यानी कि सुब्रमण्यम जयशंकर ने दिया था, और दूसरा जो मेमोरियल लेक्चर है यहाँ का वो MEMORIAL LECTURE एंटोनियन, ANTONIYOGUTERESS के द्वारा दिया गया। तो पहले बात कर लेते हैं हम प्रमुख व्याख्यान की। तो इसका जो प्रमुख व्याख्यान है वो सुब्रमण्यम जयशंकर ने दिया है। सुब्रमण्यम जयशंकर वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री हैं। तो इन्होंने एक लेक्चर दिया और इनके जो लेक्चर था उसकी थीम थी टुवर्ड्स रिफॉर्म्ड मल्टीलैटरलिज्म। तो इन्होंने इस टॉपिक के ऊपर अपना लेक्चर प्रेजेंट किया था। वहीं जो दूसरा मेमोरियल लेक्चर हुआ था वह लेक्चर एंटोनियो गुटेरेस, गुटेरेस के द्वारा दिया गया था। तो यह एंटोनियो गुटेरेस है कौन, यह भी जानना जरूरी है। वर्तमान में एंटोनियो गुटेरेस यूएनओ यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव हैं, तो इसीलिए इनके द्वारा दिया गया यह लेक्चर बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो इन्होंने जो लेक्चर दिया था उसकी थीम थी the rise of renewables shining a light on a sustainable future. तो यह जो उनका लेक्चर था बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। वहीं साथ ही साथ यह क्यों आयोजित किया जाता है, ये लेक्चर कार्यक्रम क्यों होता है, तो यह एक वार्षिक प्रोग्राम है यानी कि हर साल आयोजित होता है। यह हर साल क्यों मनाया जाता है, यह हर साल teri के संस्थापक darbari seth की याद में आयोजित किया जाता है और यह कार्यक्रम सन 2002 से लगातार आयोजित किया जा रहा है। इस साल इस सीरीज इसका 19वां सेगमेंट लॉन्च किया गया था जिसका यह कार्यक्रम पूरा का पूरा था। तो आज की इस क्लास के अंदर हमने UNDFS01 जो है Galaxy है उसके बारे में पढ़ा, उसके बाद हमने रोहतांग सुरंग के बारे में पढ़ा और अंत में हमने 19वां darbari seth मेमोरियल व्याख्यान अच्छे से समझ लिया है। मुझे उम्मीद है आपको ये सभी टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। फिर भी यदि कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारी शाम वाली सीरीज जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह जानकारी पहुंचाइए इस वीडियो को शेयर करके। And in the last, thank you so much for watching this video.